राम राम, सत श्री अकाल भाई सारे भाइयों ने। आपके अपने YouTube channel Sukhbir Dhanda dairy farm पर आप सब भाइयों का स्वागत है। जो भी भाई चैनल से नए जुड़े हैं या वीडियो को देख पा रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगा घंटी का बटन भी दबा लें ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप सब भाइयों को मिलता रहे। आज का वीडियो अपने ही dairy farm से है भाई और एक बहुत ही टॉप क्वालिटी की झोटी। माइनस पॉइंट एक है, वो आप देख भी लेंगे और मैं बता भी दूंगा भाई। कटड़ी बहुत शानदार है नीचे। माइनस पॉइंट अब मौके पे ये कह सका कि भाई थोड़ा सींग खुला है। अगले साल जब शरीर से तैयार हो जाएगी फिर तो आधा सींग तो वैसे ही शरीर पे अच्छा लगने लग जाए है। गोल सींग है लेकिन खुला गोल है भाई। हाइट बहुत ज़्यादा है। कल्ला कल्ला थन लग गया हुआ है। थनों में थोड़ी थोड़ी पहाड़ डाले हुए हैं भाई बाओबादी और बोले से खाली होली, क्योंकि ये कल दिवाली थी, उससे पिछले दिन जो कहानी दिवाली बोलते हैं यहाँ पे, उसको ब्याई हुई है भाई। आज तीसरा दिन ब्याई को है, खींच से खाली कर दी है और अभी सुबह के टाइम का दूध नहीं निकाला है, क्योंकि सुबह सुबह अपने पास आई थी और सुबह ही इसकी वीडियो बनाई गई है। अगर हाइट लेंथ की बात करें तो अपने पास जो गंगा भैंस है उससे आंगल आधा आंगल ऊंची ही होगी भाई, बहुत बड़े कद काठ की। दो दांत पूरे करके चौथे दांत तोड़ रही है झोटी। और अपने ही घर से लगा लो भाई, अपने ही भाई के पास से आई है। क्वालिटी बहुत शानदार है। और एक बात बताना चाहूँ भाई, अभी मन में यह है कि वे अच्छा दूध निकालेगी तो अच्छा दूध ही दिखाकर भाइयों को सेल करेंगे। थोड़ी मूरी मारी कभी इसको डली नहीं है, उस चीज़ की थोड़ी ही उड़गत सी मानना है भाई। और हाइट देखें, परली साइड में दुर्गेश खड़िया भाई, हाइट अच्छियों में है, माड़ी नहीं कहने को, जे कम होती तो आप कम कह देते और जे ज़्यादा है तो ज़्यादा आप भाइयों को बताने लग रहे हैं। कला कला थन लग रहा है, पहाड़ थनों में है और खाली होने के बाद ठीक दूध से चली है भाई। देखो चौथे दांत निकालने लग रही है, तोड़ रखे हैं।
पीठ पुड़े की भी बढ़िया है। एक माइनस पॉइंट है तो वो सींग का घेरा बड़ा, मानो थोड़ा खुला सींग है भाई। आर्डर पीछे भी ठीक है, लेकिन अभी खींच से खाली होने के बाद धीरे धीरे जब भर्ती आएगी तो और भी अच्छी शानदार दिखेगी भाई। और जो सामने आप काफ देख रहे हो, ये लाडला बुल की कटिया है इसके नीचे भाई, क्योंकि ये अपने घर पे है थी और भाई ने लाडला बुल की एआई कराई थी और शानदार ही कटिया को जन्म दिया है। लाडला बुल के बच्चे बहुत ही शानदार आवा, बहुत टॉप क्वालिटी के भाई। और चुआई भी बहुत बढ़िया है, कोई ज़्यादा गुदगुदी नहीं मानती भाई। एक बार थोड़ा हा आगे खड़ा होना पड़ा है, कोई ज़्यादा गुदगुदी मानती नहीं, जैसे पशु पार उठाने लग जाए। थनों में पहाड़ है, बाव है, इस करके थोड़ी ही दाब मांग रही है चुआई। जैसे जैसे ये पहाड़ पुल निकल के थन नरम हो जाएँगे और बढ़िया दूध बना जाएगी तो बहुत शानदार चुआई की झोटी है। और थन भी एक नंबर का लग गया हुआ झोटी के भाई। आर्डर है शरीर के मानो नीचे भाई चिपका हुआ है, कोई लमकदा नीचे लटकदा हुआ आर्डर नहीं है भाई, टाइट आर्डर की है। और दूध खाली होने के बाद अच्छे से चली है, उम्मीदें पशुधन से अच्छी हुए हैं और अच्छी आपने करी है। वो टाइम मौके की बातें हैं, अगर ठीक ठाक खाने लगी तो बहुत अच्छा दूध बना दे भाई, क्योंकि नीचे लाडला बुल की कटिया, साथ में खुद भी कटिया है जैसा लगा लो भाई। शरीर तो बहुत बड़ा, लेकिन एज के हिसाब से दो दांत हो के चौथे तोड़े हुए हैं। अच्छे दूध की उम्मीदें कर सकते हैं। और इसी करके मैं आज ये सुबह अपने पास आई थी तो वीडियो आप सब भाइयों के साथ शेयर किया। बे आगे वाले थन कटिया चूंग रही है और पीछे वाले थनों की मैंने धार आपको मार के दिखाई। ये देखिए, ये उरली साइड वाला थन का दूध निकाल लिया और परली साइड वाले का अभी निकालने लग रहे हैं भाई। आपको ये अपनी झोटी कैसी लगी भाई, कमेंट के माध्यम से अपनी राय ज़रूर दें। लास्ट तक वीडियो को देखने के लिए आप सब भाइयों का तहे दिल से धन्यवाद जी।